अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Shama Aslam, आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल पर मैं आज डिस्कस करने जा रही हूं functions of rough endoplasmic reticulum. सबसे पहले मैं ये डिस्कस करती चलूँ कि Endoplasmic reticulum बेसिकली क्या है। Endoplasmic reticulum को हम लोग बायोसिंथेटिक फैक्ट्री भी कहते हैं। ये जो है यूकैरियोटिक सेल में एक्सटेंसिव नेटवर्क है मेम्ब्रेन्स का, ठीक है। और यूकैरियोटिक सेल्स में अगर टोटल मेम्ब्रेन्स की बात की जाए ना तो मोर देन हाफ जो है ना अकरेंस Endoplasmic reticulum की ही मौजूद होती है। अगर हम लोग इसके नेम पर फोकस करें तो एंडो का मतलब है विद इन और प्लाज्मिक का मतलब है साइटोप्लाज्म, यानी कि ये Endoplasmic reticulum साइटोप्लाज्म में मौजूद होता है। और नेक्स्ट Endoplasmic reticulum, reticulum का मतलब लिटिल नेट, यानी कि साइटोप्लाज्म में मौजूद लिटिल नेट। इसके अगर हम लोग स्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करें तो आपको इसका स्ट्रक्चर जो है ना इस तरह से नज़र आता है। ये बेसिकली क्या है, जिसके स्ट्रक्चर के अंदर ये नेटवर्क है मेम्ब्रेन्स का, क्या है, मेम्ब्रेन ट्यूब्यूल्स का नेटवर्क है। और इसके पास सैक्स मौजूद है जिसको हम लोग सिस्टर्निया कहते हैं। ये ट्यूब्यूल्स है नेटवर्क का और ये क्या है, सिस्टर्निया है। सिस्टर्निया को अगर हम लतीनी ज़बान में देखें तो ये सिस्टर्ना से निकला हुआ है, जिसका मतलब है ये लिक्विड रिजर्वायर है। ये क्या है, लिक्विड रिजर्वायर है। अब जो एंडोप्लाज्मिक membrane है ना वो सेपरेट है एक दूसरे से इंटरनल कंपार्टमेंट के ज़रिए, जिसको हम लोग Endoplasmic reticulum ल्यूमन का नाम देते हैं, ठीक है। इसकी बेसिकली दो टाइप्स होती हैं Endoplasmic reticulum की दो टाइप्स। एक को हम लोग स्मूथ Endoplasmic reticulum कहते हैं, दूसरे को rough Endoplasmic reticulum कहते हैं। स्मूथ का ये मतलब है जिसके पास ribosomes नहीं मौजूद, एब्सेंस ऑफ राइबोसोम्स। जबकि अगर आप यहाँ पे देखें ना तो आपको जो डॉट्स में जो रिप्रेजेंट किया हुआ है ना बेसिकली ये, ये ribosomes को किया हुआ है। ऐसा Endoplasmic reticulum का पार्ट जहाँ पे ribosomes मौजूद हैं उसको हम लोग rough Endoplasmic reticulum कहते हैं। अब ये जो रफ है ना Endoplasmic reticulum, इसके मैं आपको फंक्शंस आपके सामने एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, ठीक है। अब जब हम लोग फंक्शंस के हवाले से बात करते हैं ना Endoplasmic reticulum के फंक्शंस, तो बहुत ज़्यादा जो सेल्स की टाइप्स हैं उन्होंने क्या करना होता है, सिक्रीट करना होता है प्रोटीन को। क्या करना होता है, मैनी टाइप्स ऑफ सेल्स ने क्या करना होता है, प्रोटीन को सिक्रीट करना होता है। और ये ऐसी प्रोटीन है जो कि किसके साथ अटैच है, rough Endoplasmic reticulum के साथ। इसकी एग्जांपल मैं देखती हूँ pancreatic cell से।
अब जो pancreatic cells है ना, इन्होंने synthesize करना होता है प्रोटीन को। कौन सी प्रोटीन को? इंसुलिन की। अब ये प्रोटीन इंसुलिन कहाँ पे प्रीपेयर होती है? ये Endoplasmic reticulum में प्रीपेयर होती है। जैसे ही इसकी प्रोडक्शन हो जाती है तो इस प्रोटीन को bloodstream के अंदर जो है ना वो सीक्रेट किया जाता है। कहाँ पे सीक्रेट किया जाता है? bloodstream में। अब जो पॉलीपेप्टाइड चेन जो है ना वो ग्रो करती है। कैसे ग्रो करती है? बाउंड राइबोसोम से जो है ये पॉलीपेप्टाइड चेन क्या करती है? ग्रो करती है। ये थ्री टेंडेड हो जाती है ER ल्यूमन के अंदर। मैंने यहाँ आपको यहाँ पे जो है ना ये मैंने स्ट्रक्चर दिखाया था ER ल्यूमन का। ये जो मेम्ब्रेन्स हैं आपस में सेपरेट है किसके बदौलत? ER ल्यूमन की बदौलत, ठीक है। अब इन्होंने क्या करना है, पॉलीपेप्टाइड चेन क्या हो रही है, ग्रो करी है बाउंड राइबोसोम्स की मदद से, ठीक है। और ये थ्री टेंडेड है किसके अंदर? ER ल्यूमन के अंदर क्या है, थ्री टेंडेड है। अब ये ER membrane में प्रोटीन कॉम्प्लेक्स से जो है ना पोर के जरिए जो है ना ये क्या है, थ्री टेंडेड है। जैसे ही प्रोटीन जो है एंटर हो जाती है इस ER ल्यूमन के अंदर, तो इसने क्या करना है, इस ER ल्यूमन के अंदर जैसे ही प्रोटीन एंटर हो जाती है तो इसने फोल्ड करना है एक नेटिव शेप के अंदर, ठीक है। किसके अंदर? एक नेटिव शेप में फोल्ड करना है, जिसको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री टेंडेड इंटू ER ल्यूमन, ठीक है। किसकी मदद से? पोर के जरिए। और ऐसा पोर है जो कि प्रोटीन कॉम्प्लेक्स से मिलकर बना हुआ है, और प्रोटीन कॉम्प्लेक्स कहाँ मौजूद है? ER ल्यूमन के अंदर मौजूद है। जैसे ही प्रोटीन जो है वो ER ल्यूमन में एंटर होती है तो इसने एक फोल्ड बना लेना है किस शेप में? नेटिव शेप में। किस शेप में? नेटिव शेप में। अब मैं मज़ीद आपको कहती हूँ कि बहुत ज़्यादा secretory protein, ये देखा नहीं इंसुलिन ही नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा secretory protein, जैसे कि हमारे पास आ जाता है, किसकी बात, किसकी एग्जांपल ले रही हूँ मैं यहाँ पे, मोस्ट secretory protein, जिसमें हमारे पास क्या आ जाते हैं जी, ग्लाइको प्रोटीन्स, ग्लाइको प्रोटीन्स। अब ग्लाइकोप्रोटीन से मुराद ये कि इनमें कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के अंदर क्या पाया जा रहा है, कोवलेंट बॉन्ड पाया जा रहा है।
अब ये ये जो कार्बोहाइड्रेट्स है ना, ये अटैच होते हैं प्रोटीन के साथ और उस प्रोटीन के साथ जो कि कहाँ मौजूद है, Endoplasmic reticulum में। और ये स्पेशलाइज्ड मॉलिक्यूल बिल्ड करते हैं ER membrane में, जिसकी वजह से क्या करते हैं, ये आपस में सिक्रेटरी प्रोटीन क्या करती हैं, कोवेलेंट बॉन्ड के जरिए लिंक कर जाती हैं। जैसे ही ये secretory protein यानी कि ग्लाइको प्रोटीन की फॉर्मेशन हो जाती है तो Endoplasmic reticulum membrane ने क्या करना है, इस ग्लाइकोप्रोटीन को जो है ना वो दूसरी प्रोटीन से अलग रखना है। क्या करना है, Endoplasmic reticulum membrane ने secretory protein को क्या करना है, सेपरेट रखना है दूसरी तमाम प्रोटीन से, जो कि कहाँ में मौजूद है, Endoplasmic reticulum में। अब क्या है जी, ये ये जो प्रोटीन्स है ना, ये जो कार्बो ग्लाइकोप्रोटीन्स है, ये साइटोसोल के अंदर ही मौजूद रहेंगे। ये कहाँ में मौजूद रहेंगे, साइटोसोल में। सही, मैंने कहा कि जैसे ही secretory protein की प्रोडक्शन हो जाती है तो इन्होंने ER membrane ने इस secretory protein को दूसरी तमाम प्रोटीन से क्या करना है, सेपरेट रखना है। और ये कहाँ मौजूद होगा, साइटोसोल के अंदर। अब ये जो secretory protein है ना, इसने वेसिकल की membrane से जो ER रैप्ड से ना डिपार्ट हो जाना है। इसने क्या करना है जी, secretory protein, secretory protein इसने क्या करना है जी, डिपार्ट हो जाना है, इसने अलग हो जाना है। कहाँ से, कहाँ से अलग हो जाना है जी, ER रैप्ड से। ये कहाँ पे पाया जा रहा है जी, वेसिकल्स की membrane में, ठीक है, बड लाइक बबल की फॉर्म में, ठीक है, इसमें बड लाइक बबल की फॉर्म में, एक ख़ास किस्म के रीजन से, bubbles from a specialized region, जिसको हम लोग ट्रांजिशनल vesicles का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं, ट्रांजिशनल वेसिकल का, ट्रांजिशनल Endoplasmic reticulum कह लें। क्लियर है ये चीज़? मैं आपको यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर भी दिखा देती हूँ, ये देखिए, अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो जो सिक्रेटरी जो प्रोटीन है उन्होंने क्या करना होता है, Endoplasmic reticulum से रैप हो जाना है डिपार्ट होने के लिए, ठीक है। इसमें बड लाइक बबल की फॉर्म में ये आपको नजर आ रहा है, एक स्पेशलाइज्ड रीजन से इसको हम लोग ट्रांजिशनल Endoplasmic reticulum का एरिया कहते हैं। और ये transport vesicle निकला हुआ है। Vesicle in transit from one part of the cell to another is called transport vesicle. Clear है कि किस तरह से जो बेसिकली जो है ना वो secretory proteins जो है वो Endoplasmic reticulum से सेपरेट, उनकी membrane से बाकी तमाम प्रोटीन से सेपरेट रहती हैं। और ये किस मदद से होता है, ट्रांजिशन Endoplasmic reticulum की वजह से। ये क्या है, एक रीजन मौजूद है। ये क्या है, एक रीजन मौजूद है किसमें, Endoplasmic reticulum में। और ये किस फॉर्म में है, ये हमें बबल लाइक नजर आता है, बड लाइक बबल। अब नेक्स्ट जो है ना ये तो था इसका फंक्शन secretory protein के हवाले से। नेक्स्ट जो है ना फंक्शन देखते हैं rough endoplasmic reticulum का in the case of factory है बेसिकली मेम्ब्रेन्स की। ये क्या है, दूसरा फंक्शन क्या है इसका, membrane factory for the cell, factory for a cell. ये पहला फंक्शन था इसका, किसमें, secretory protein के हवाले से। और ये दूसरा membrane factory for a cell. अब जो rough endoplasmic reticulum है ना, किसमें, membrane factory में, इन्होंने क्या करना है, ग्रो करना है membrane protein के साथ, ना सिर्फ membrane protein के साथ बल्कि phospholipids के साथ, और ऐसे phospholipids जो कि इसकी ओन membrane के अंदर है, इसकी अपनी membrane में मौजूद है। यहाँ मैं लिख भी देती हूँ, rough endoplasmic reticulum grow is a membrane factory for a cell. ये क्या है, membrane factory है cell के लिए। अब इसने क्या करना है जी, इसने ग्रो करना है। किसके साथ ग्रो करना है, इसने ऐड करते जाने हैं membrane proteins को और साथ साथ किसको, phospholipids को अपने अंदर। क्लियर। अब जैसे ये पॉलीपेप्टाइड जो है ना डिस्टिनाइड हो जाएगी, किसमें, membrane protein, तो ग्रो करेगी राइबोसोम से। जैसे ही ये क्या करेगी, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड डिस्टिनाइड हो जाएगी। क्या हो जाएगी? डिस्टिनाइड हो जाएगी। उसके नतीजे में क्या होगा जी? किस फॉर्म में जी? membrane proteins की फॉर्म में, membrane प्रोटीन। तो क्या करेगी ये? ग्रो करेगी राइबोसोम से, ग्रो फ्रॉम ribosomes, ठीक है। अब जो Rough Endoplasmic Reticulum है ना, इसने क्या करना है? ओन membrane phospholipids की प्रोडक्शन करनी है। क्लियर है? किसकी करनी है? अपने खुद ब खुद ही जो है ना फास्फोलिपिड की क्या करनी है? प्रोडक्शन करनी है। अब जै, जैसे कि इसने खुद प्रोडक्शन करी है, अब अपनी membrane factory है, खुद सेल के लिए क्या है? membrane factory है। कौन? Rough endoplasmic reticulum. As polypeptide destined into membrane protein grow from the ribosome. तो ये इनको इंसर्ट किया जाता है Endoplasmic reticulum membrane में इटसेल्फ, और इनको जोड़ा जोड़े रखा जाता है हाइड्रोफोबिक पोर्शन के साथ। इसको किसके साथ जोड़े रखा जाता है? हाइड्रो हाइड्रोफोबिक पोर्शन के साथ। क्लियर है ये चीज़? अब नेक्स्ट क्या होगा? जो Rough Endoplasmic Reticulum है, इसने जो है ना अपने phospholipids enzymes बिल्ड करने हैं Endoplasmic Reticulum membrane के अंदर, उनको असेंबल करना है फास्फोलिपिड के साथ, ताकि जो क्या है साइटोसोम में जो ऑलरेडी प्रीकर्सर्स हैं। अब जो Endoplasmic Reticulum membrane है, इन्होंने एक्सपेंड करना है और ट्रांसफर्ड करना है in the form of transport vesicle की फॉर्म में to other compartment of the endo membrane system. Clear है कि किस तरह से जो है ना Rough Endoplasmic Reticulum का जो फंक्शन हम लोग को नजर आता है in the production of membrane, इसलिए हम लोग इसको कहते हैं Endoplasmic reticulum को, इसी वजह से हम लोग बायोसिंथेटिक फैक्ट्री कहते हैं, क्योंकि इसने अपने phospholipids की खुद प्रोडक्शन करनी होती है, enzymes को बिल्ड खुद करना होता है एंडोप्लाज्मिक membrane में, और जैसे enzymes बिल्ड हो जाते हैं तो इसने असेंबल करना होता है उन enzymes को फास्फोलिपिड के साथ, ठीक है। और नेक्स्ट क्या, Endoplasmic membrane expand कर जाती है ताकि ये transport vesicles को एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट में पहुंचाया जाए। किसके कंपार्टमेंट में? एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के कंपार्टमेंट में। और एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में बहुत ज़्यादा पोर्शन आ जाते हैं, जैसे कि न्यूक्लियर इन्वेल्प है, Endoplasmic reticulum है, गोल्जी अपरेटस है, लाइसोसोम्स है, वैक्यूल्स है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स है। ये सारे के सारे पार्ट्स में जो क्या किया जाता है, शफल किया जाता है रिक्वायरमेंट membrane जहाँ पे चाहिए होती है। तो इसको क्या कहते हैं हम लोग, Endoplasmic reticulum की इसी वजह से हम लोग क्या कहते हैं, बायोसिंथेटिक फैक्ट्री का नाम देते हैं, ठीक है, क्लियर।